दिली के पहाड गंज और नोजड़ा में संत निरंकारी मिशन दवारा रख्तदान शिविड का आयूजन किया गया जहां निरंकारी मिशन के 112 सेवादारों में अपना रख्तदान किया दिली के LNJP होस्पीटल से पांच सदस्य टीम और नोडा के दिश्टिक होस्पीटल से बारा सदस्य टीम रक्त एकतर करता पूची मिशन के अनेकों शद्धालों ने रक्तदान करने के लिए अपना पंजी करवाया पहाडगन शिवर का उद्धाटन संत निरंकारी सेवा दल के ओप मुख्य में संचालक S के जुने जाने किया जबकि दूसरे मोडा में शिवर का उद्धाटन डॉक्टर सुस्मा चंद्रा ने किया इस सबसर पर मुख्य अतित्यों का फूलों के गुलदस्ता के साथ स्वागत किया और उन्होंने रिबन काटकर शिवर का उद्धाटन किया इसके बाद उन्होंने शिवर का निर्क्षन किया और रक्तदान करने वाले लोगों को प्रोसाहित किया शिविट के दुरान कोविट नियोमों का भी खास ख्याल रखा गया। आभार वेक्त करते हुए सभी ने कहा कि भक्तों के लिए रख्तदान पहले साही भक्ती का एक महतअपूर्ण हिस्सा बन गया है। उन्होंने भकतों का आवाहन करते हुए कहा कि बेर निश्वारत भाव से मानवत्हा की सेवा करते हैं। दे रहे हैं, गेट से एंट्री करते ही, सबसे पहले उनका टेंपरेचर चेक किया जा रहा है, हर किसी का, उनको हाथ सेनिटाइज किये जा रहे हैं, उनको मास्क दिये जा रहे हैं, उसके बाद वे किया जा रहे हैं, कि उनका वे लिया जा रहे हैं, रिजिस्ट्रेशन की जा और जिनको वेक्सिनेशन लिये हुए 28 दिन से कम हुए हैं उनको हम रेजिस्टर भी नहीं कर रहे हैं इस कारे करम को एक मानता के लिए संदेश यह देना चाहता है कि जितना जो सत्वरु की शिक्षाएं है कि जो खून है वो नाडियों में बहे नालियों में नाब है और चड़ कर इसमें हिस्सा ले रहे हैं सद्गरु के आश्चयनुसार की इस वक्त के अंदर जो मानता को जो ज़रूरत है उसकी मानता की जरूरत को पूरा क्लिया दास हमेशा कोशिचे रहती है जिप कैंप लगता है जितना भी हमरी तरफ से हो सकता है सयोग करते हैं यह जो स् बेसबरी से इनतजार होता है क्योंकि इतनी अच्छी विवस्ता और इतना सेवा भाव रहता है यहां के लोगों में कि जो मतलब बताने के लिए भी कम पढ़ जैंशब ऐसा है बहुत ही अच्छा इनका विवस्ता रहता है वैसे तो ब्लड डॉनेशन हर बार के लिए ही बहु लेडीज आती हैं जो बहुत ज्यादा सिवेरली अनीविक होती है उनको ब्लड डोनेशन के लिए कोई उनका घर परिवार वाला सदस्य भी नहीं होता है कि जो ब्लड डोनेट करें तो ऐसे समय में और कोविड पैंडेमिक के टाइम तो और भी ज्यादा जरूरी हो जाता है कि लोगों के ब्लड डोनेशन कैम्प इस तरीके के आई होजित किये जाए ब्लड डोनेट करना हम लोग देश की सेवा के लिए सब कर रहे हैं जैसे समारे सद्गुरू का आदेश है कि जो रत है यह नालियों में नहीं नाडियों में भानात है तो अभी मैं बहुत एनरजेट अगर हम ब्लाड डोनेट करेंगे तो हम हमारा हर किसी के साथ रिष्टा एक ब्लाड कर रिलेशन बन जाएगा जिससे यूनिटी बनेगी एंड थांक्स तो सद्गुरू माताजी कि उन्होंने हमें यह एपॉर्चिनिटी दी और यह संदेश दिया कि हम भी इस इस वे से वन ब्लाड डोनेट करने से हमारे शरीर का खून और साफ ही हो जाता है कुछ पार्ट हमारे शरीर का खून का निकल जाता है और वह आगे भी किसी की जान बचाने के ही काम आएगा और अगर किसी की जान बचती है तो इससे बड़ा परवकार का कारे कोई है नहीं सद्गुरू माताजी का भी यही आदेश है कि हम समाज के काम आ सके हमें अपनी पूरी कोशिश करनी चाहिए सारे युवाओं के कोशिश करनी चाहिए कि जहां भी जुरत हो समाज सेवा में आगे बढ़ें आगे आएं और देश के लिए भी यह बहुत जरूरी है हेल्थ सेवाओं के लिए भी बहुत जरूरी है गोरतलवे की मिशन के द्वारा प्रथम रख्तदान शिविर का आयोजन दिली में वर्ष 1986 के नवंबर माह में वार्षिक निरंकारी संद समागम के कहा कि रक्त नालियों में नाडियों में बहना चाहिए वर्ष 1986 से लेकर अब तक मिशन के द्वारा लगबग 6435 रक्तदान शिविर आयोजित किये जा चुके हैं जिसमें 11,10,535 यूनिट रक्तदान किया गया है मिशन के इन सभी गतिविदियों में संत निरंकारी मिशन की म पानवता को समर्पित विचारधारा की जलक प्रतेबंदित होती है और इस कारे की हर स्तर पर सरहना भी हो रही है दिली से अपने सयोगी अनुझा के साथ अजीत कुमार की रिपोर्ट हम वतन टीवी